हाय फ्रेंड्स, welcome करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप सबके लिए गुड न्यूज़ लेकर आई हूँ। NYKS department की तरफ से, यानी कि नेहरू युवा केंद्र संगठन की तरफ से। आपको पता है ऑल इंडिया की हमेशा वैकेंसीज आती हैं और 2019 का ये फोर्थ से फिफ्थ नोटिफिकेशन रिक्रूटमेंट का आउट किया जा चुका है। किस तरह से कौन कौन अप्लाई कर पाएगा, कैसे अप्लाई करना है, सारा मैं आपको इसी वीडियो में क्लियर करूंगी। और इसमें हर लेवल की वैकेंसीज आउट की गई है। टेंथ पास की अलग है, ट्वेल्थ पास की अलग है, ग्रेजुएट पर्सन की अलग है, पोस्ट ग्रेजुएशन वालों की अलग वैकेंसीज को आउट किया गया है। किस तरह से अप्लाई करना है सारा मैं आपको इसी वीडियो में क्लियर करूंगी। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल बटन को साथ में ज़रूर प्रेस करना, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी डालूंगी। चलिए फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं रिक्रूटमेंट की। और किसी भी गवर्नमेंट जॉब की आप तैयारी कर रहे हैं, best study material PDF format में आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप बुक्स ढूंढ रहे हैं, उन बुक्स को ज़रूर डाउनलोड करना, बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली बुक्स है, आपके पीडीएफ फॉर्मेट में है। हर एक अपकमिंग एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी वो बुक्स, ठीक है। चलिए बात करेंगे अब रिक्रूटमेंट की। बताना चाहूँगी इस रिक्रूटमेंट के अलावा भी 2.5 लाख अलग से रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, जिसमें आपके स्टेट की अलग है, सेंट्रल की अलग है। तो उसके लिए आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, www.clory.com। इस वेबसाइट पे जाएंगे, सारी वैकेंसीज की डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। इसके अलावा भी जो मैं वैकेंसीज आपको बता रही हूँ, वहाँ पे आपको ये भी बताया गया है क्या क्या एलिजिबिलिटी है, अप्लाई किस तरह से करना। कोई प्रॉब्लम आ रही होगी आप कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। फिलहाल हम बात करेंगे नेहरू युवा केंद्र संगठन की तरफ से जो 2019 का न्यू नोटिफिकेशन आउट हुआ है। इसमें जो वैकेंसीज है, जैसे कि मैंने आपको बताया, टेंथ पास की अलग है, ट्वेल्थ पास की अलग है, ग्रेजुएट की अलग है, पोस्ट ग्रेजुएशन वालों की अलग वैकेंसीज है। जिस तरह से एलडीसी की, स्टेनोग्राफर की, असिस्टेंट यूथ कोऑर्डिनेटर की है, लाइब्रेरियन की और अदर वैकेंसीज है। मैं आपको दिखा देती हूँ कौन कौन सी है। टोटल जो पोस्ट आउट की गई है तीन सौ सैंतीस वैकेंसीज आउट की गई हैं। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है और आपको फीस जो है वो भी ऑनलाइन ही पे करनी है। और इसमें आपकी जो सैलरी रहेगी अलग अलग हिसाब से डिवाइड कर रखी है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ तक भी है और चौंतीस हज़ार पाँच सौ से लेकर एक लाख पच्चीस हज़ार तक भी सैलरी रहेगी। एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे देखिए जनरल ओबीसी के लिए सेवन हंड्रेड रुपीज़ बताई गई है। अगर जनरल ओबीसी में फीमेल कैटेगरी अप्लाई करते हैं उनके लिए साढ़े तीन सौ रुपीज़ एप्लीकेशन की फ़ीस बता दी गई है। और फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए एससी और एसटी के लिए कोई भी एप्लीकेशन की फ़ीस यहाँ पे नहीं बताई गई है। और वैकेंसीज देखिए ध्यान से समझना, दस से बारह तरह की अलग अलग वैकेंसीज हैं। पूरी वीडियो को ध्यान से सुनना, ठीक है, आपको पता चलेगा टेंथ पास के लिए क्या एलिजिबिलिटी है। हर एक के लिए एलिजिबिलिटी भी अलग अलग मांगी गई है।
जिस तरह के पहली जो पोस्ट है D Y D Y C की है, यानी कि डिस्ट्रिक्ट यूथ कोऑर्डिनेटर की, इसमें लेवल टेन के हिसाब से सैलरी बताई गई है छप्पन हज़ार एक सौ से लेकर एक लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ तक बताई गई है। इसके लिए पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने की हुई है किसी भी डिसिप्लिन में रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, तो यहाँ पे आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। ये जो अपर लेवल की पोस्ट है जैसे कि डिस्ट्रिक्ट यूथ कोऑर्डिनेटर, इसके लिए इन्होंने तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। आप देख सकते हैं यूथ एक्टिविटीज़ में, रूरल डेवलपमेंट में या अदर सोशल सेक्टर्स में। और नेक्स्ट नेक्स्ट जो पोस्ट है जूनियर कंप्यूटर प्रोग्रामर की है, इसके लिए चौंतालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक सैलरी रहेगी। इसमें इन्होंने मास्टर डिग्री मांगी हुई है कंप्यूटर साइंस में, या अगर आपने बी ई एम सी ए की हुई है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, यहाँ पे आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। अगली जो पोस्ट है सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर की है, इसमें भी सेम सैलरी रहेगी जो कि सेकंड पोस्ट के लिए है। इसके लिए मास्टर डिग्री इन्होंने मांगी हुई है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, या हिंदी में हो या इंग्लिश में हो, ठीक है। नेक्स्ट जो पोस्ट है असिस्टेंट की है, इसमें आपकी देखिए सैलरी क्या बताई गई है, पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक बताई गई है। अभी हम जो पोस्ट ग्रेजुएशन वाले हैं उनकी ही बात कर रहे हैं, बाकी वैकेंसीज भी है नीचे, ठीक है। इसके लिए देखिए उन्होंने डिग्री मांगी हुई है किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी में या उसके इक्वल, मतलब यानी आपने इंस्टीट्यूट से किया तब आप एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए जो कि ग्रेजुएशन वालों की है, यानी कि डिग्री के लिए जो वैकेंसी, पहली वैकेंसी है असिस्टेंट वाली, इसके लिए तीन साल का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा है एडमिन में, ठीक है। एडमिन में अगर आपके पास है आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए जो पोस्ट है लाइब्रेरियन की, इसके लिए भी सेम सैलरी बताई गई है। इसके लिए भी डिग्री मांगी हुई है या डिप्लोमा अगर आपने किया हुआ है लाइब्रेरी साइंस में, तब आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। प्लस दो साल का एक्सपीरियंस लाइब्रेरी में मांगा गया है। स्टेनोग्राफर के लिए ट्वेल्थ पास अगर आपने की हुई है आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। स्टेनोग्राफर की हम बात कर रहे हैं जिसके लिए ट्वेल्थ पास मांगी गई है, आप अप्लाई कर सकते हो। साथ में यहाँ पे इन्होंने इंग्लिश में आपकी टाइपिंग स्पीड मांगी हुई है, इंग्लिश में और हिंदी में आप देख सकते हैं इंग्लिश में आपकी मांगी गई है सेवेंटी फाइव और हिंदी में फिफ्टी। उसके अकॉर्डिंगली ही आपको यहाँ पे तैयार रहना है। कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए बानवे हज़ार तीन सौ तक आपकी सैलरी बताई गई है और डिग्री इसके लिए मांगी गई है कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए। अगर आपने डिग्री की हुई है रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से तब आप अप्लाई कर सकते हो। और इसके लिए यानी कि कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए अगर आपके पास एट थाउजेंड की डिप्रेशन है, मतलब पर आवर के हिसाब से, यानी कि हाफ एन आवर के हिसाब से डेटा एंट्री वर्क के लिए आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। साथ में अगर आपके पास एक साल का सर्टिफिकेट कोर्स है कंप्यूटर में रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से, तब आप अप्लाई कर सकते हैं। अगली जो पोस्ट है अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट की है, इसके लिए इक्यासी हज़ार एक सौ तक आपकी सैलरी रहेगी। बी कॉम अगर आपने की हुई है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आप अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है अकाउंट्स वर्क में और टाइपिंग स्पीड आपकी थर्टी वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश में है, ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट आपकी हिंदी में है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो पोस्ट है लोअर डिवीजन क्लर्क की है, इसके लिए भी ट्वेल्थ पास एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेल्थ पास साथ में थर्टी वर्ड्स पर मिनट की इंग्लिश की स्पीड मांगी गई है, ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट की हिंदी में स्पीड आपकी मांगी गई है।
और आपकी यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है नाइन थाउजेंड से टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक आपकी अगर की डिप्रेशन है तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। मल्टीटास्किंग स्टाफ की है नेक्स्ट पोस्ट है जिसके लिए टेंथ इन्होंने मांगी हुई है, टेंथ पास अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और जिन्होंने वर्क किया हुआ है N S V, N S V में, R S Y, N Y C में मिनिमम वन ईयर से वर्किंग है, वो यहाँ पे एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। और जिनके पास ट्रेनिंग है बेसिक में, तो होम गार्ड में या सिविल डिफेंस में, वो यहाँ पे एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एज की limit minimum eighteen, maximum twenty eight plus relaxation बता दिया गया है। फर्स्ट जो लिंक है अप्लाई ऑनलाइन का है, ठीक है। और सेकंड जो है डाउनलोड ऑफिशियल नोटिफिकेशन का, इस पर डाउनलोड कर लेते हैं। जैसे देखिए मैंने क्लिक here पे ओके किया, ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है, सारा आपने अच्छे से रीड कर लेना है, ठीक है। वैसे इन्होंने यहाँ पे ये बताया है कि 19 जुलाई 2019 से अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है वो 31 जुलाई 2019 रहेगी, लेकिन अप्लाई लिंक अभी तक एक्टिवेट नहीं हुआ है। आपको पता है एक दो दिन ये लेते ही है। सो मतलब क्या है, अगर 21 तारीख को भी एक्टिवेट होगा ना अप्लाई लिंक, तो 20 दिन आपको दिए जाएंगे अप्लाई करने के लिए, ठीक है। वीडियो को कीजिए like share. Thanks for watching.